हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान रुचि में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। देखिए हमारा सुबह का काम हो रहा है। आज व्लॉग आने में बहुत टाइम हो गया फ्रेंड्स। मैंने बहुत जल्दी जल्दी कोशिश की कि बहुत जल्दी वीडियो बन बन जाए, आप लोगों को टाइम से मिल सके, लेकिन फ्रेंड्स थोड़ा सा लेट हो गया है। तो अभी हम घर की साफ़ सफाई में लगे हुए हैं। सुबह सुबह हमने अपना ब्लॉग शुरू किया है और हम सुबह सफाई कर रहे हैं और सफाई करने से हमने स्टार्ट किया है। तो आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा, हमारा पूरा वीडियो वॉच करिएगा फ्रेंड्स। आज मैंने बहुत ही स्पेशल तरीके से कढ़ी बनाई है, तो आप सभी लोग ज़रूर देखिएगा कि कढ़ी मैंने कैसे बनाई है। मुझे पूरी आशा है कि हमारी रेसिपी, हमारी कढ़ी आपको बहुत अच्छी लगेगी, बहुत पसंद आएगी फ्रेंड्स। तो अभी तो हमारा सुबह का काम हो रहा है। अभी हम सुबह पहले झाड़ू पोछा कर लेंगे। झाड़ू पोछा करने के बाद फिर हमारा नहाना धोना होगा और हम उसके बाद आप लोगों के साथ कढ़ी शेयर करेंगे। तो आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा फ्रेंड्स। तो आप सब लोग देख रहे हैं कि हमारा काम हो रहा है सुबह का, सुबह सुबह तो यही काम होता है, सभी के साथ यही काम रहता है फ्रेंड्स। और ये काम बहुत ज़रूरी भी होता है। अगर ये काम हम सही से टाइम पे नहीं करते हैं तो हमको बहुत ज़्यादा उलझन हुआ करती है। अगर घर की सफाई नहीं होती है, घर में गंदगी रहती है तो हमें अच्छा नहीं लगता, हमें बार बार गुस्सा आता रहता है। तो इसलिए हमें सबसे पहले अपने घर की साफ़ सफाई करनी रहती है। तो ये हम सुबह सुबह अपने घर की साफ़ सफाई कर रहे हैं फ्रेंड्स। और हमारे कुछ मसाले थे जो कि बारिश की वजह से सीलन खा रहे थे, तो आज हमने सोचा कि चलो इन मसालों को धूप में डाल दें और उसके बाद हम अपने आगे के काम शुरू करें, नहीं तो फिर हम भूल जाएंगे तो हमारे मसाले ऐसे ही रखे रह जाएंगे। ये बारिश का सीज़न चल रहा है फ्रेंड्स, इसमें तो पता भी नहीं रहता है कि धूप आएगी भी कि नहीं आएगी। अगर बारिश आ गई, बदली आ गई तो पता चले दो तीन दिन तक धूप ही ना खिले। तो इसलिए इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है कि कोई मसाले हमारे ख़राब ना हो रहे हों। तो आज धूप आई थी, तेज़ धूप थी, तो मैंने सोचा क्यों ना हम अपने सारे मसाले अच्छे से सुखा लें। तो ये हमने लाल मिर्ची है जो धूप में डाली है फ्रेंड्स। हवा बहुत तेज़ चल रही है तो ये मिर्ची उड़ के हमारे ऊपर भी आ रही है, बहुत झाड़ निकल रही है इस मिर्ची से। तो हम बड़े ही आहिस्ते आहिस्ते से इस मिर्ची को धूप में फैला देंगे। ये धनिया और मिर्ची है, गरम मसाला है, तो ये बारिश की वजह से सब इसमें सीलन सी लग रही थी, फफूंदी टाइप की लग रही थी, तो मैंने सोचा इसको थोड़ा सा धूप दिखाना चाहिए, तो इसीलिए हम इसको धूप दिखा रहे हैं। और इसी तरह हम एक एक करके सारे मसाले इसी तरह फैला देंगे। मैंने कल अचार धूप में डाला था तो और आज मैं अपने सारे मसाले धूप में सुखा रही हूँ फ्रेंड्स। ये मिर्ची से बहुत तेज़ झाग आ रही है तो मुझे छींकें भी आ रही हैं। तो अब देखिए मैं बहुत ही आराम से चम्मच की मदद से इसको फैला रही हूँ और इसको फैला दूँगी धूप में। ये दिन भर ऐसे ही रखा रहेगा और मैं शाम को पाँच बजे के करीब इन सभी मसालों को उठाकर नीचे ले जाऊँगी। तो ये हमारा गरम मसाला है, जो इसका भी थोड़ा सा कलर चेंज हो रहा था। तो अब इसमें जब हम धूप दिखा देंगे तो ये फिर से हमारा मसाला सही हो जाएगा फ्रेंड्स। अगर आप लोगों के यहाँ भी मसाले सीलन में है, बारिश का मौसम है, अगर मसाले सील रहे हैं तो आप भी धूप दिखा दीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि बारिश का मौसम है, पता नहीं जिस दिन बदली आ गई तो हो सकता है एक दो तीन दिन तक मौसम ही ना खुले। तो अभी जब तक धूप आ रही है, अच्छी धूप दिखाई दे रही है, तब तक जो भी मसाला, दाल जो भी है धूप में डालने वाला, आप सब कुछ डाल के अच्छे से धूप दिखा दीजिए। अचार भी आप धूप दिखा दीजिए, क्योंकि बारिश के समय में महीनों महीनों अच्छी धूप नहीं मिलती है देखने को। तो इसीलिए अभी अच्छा मौका है, धूप आ रही है तो आप लोग अपने मसाले सारे धूप दिखा दीजिए। तो फ्रेंड्स, मैंने अपने मसालों को धूप में अच्छे से फैला दिया है और अब हम नीचे जाएंगे, क्योंकि मेरा बेटा आने वाला होगा कोचिंग से। वो अपनी बुआ के साथ पढ़ता है, एक से दो घंटे की पढ़ाई उसकी होती रहती है। तो ये देखिए नवाब जी आ गए हैं कोचिंग पढ़ के और आते ही इनको सबसे पहले प्यास लगती है और भूख भी इनको बहुत तेज़ से लगती है। तो सबसे पहले तो ये फ्रिज खोलते हैं और अपने लिए बर्फ़ वाला पानी ढूंढते हैं कि कहाँ है पानी बर्फ़ वाला तो हम पिएं। और फ्रेंड्स, मैं इनको बहुत मना करती हूँ कि फ्रिज का बर्फ़ वाला पानी नहीं पीना चाहिए, लेकिन ये नहीं मानते हैं, रोना धोना मचाने लगते हैं और आते ही आते इनको फ्रिज का ठंडा पानी पीने को चाहिए। लाख मना करने पर भी ये किसी की बात नहीं मानते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हमारा नहाना धोना हो गया है। अब हम अपने लिए एक कप चाय बनाएंगे और चाय बनाने के बाद हम अपना खाना बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हम बनाएंगे आज खाने में कढ़ी, वो भी बिल्कुल स्पेशल तरीके से, जैसे कि पुराने समय में हमारी दादी बनाया करती थी, आज हम बिल्कुल वैसे ही कढ़ी बनाएंगे। तो आप सभी लोग देखिएगा कि हम कढ़ी कैसे बना रहे हैं। फ्रेंड्स, ये हमने बेसन ले लिया है और इसको हम अच्छे से चाल लेंगे। बारिश के महीने में बेसन में गांठें पड़ जाती हैं तो हम इसको अच्छे से चलने की मदद से चाल लेंगे और चालने के बाद हम इसमें से आधा बेसन, हमने करीब दो कटोरी बेसन लिया था और एक कटोरी बेसन हम कढ़ाई में डाल देंगे और कढ़ाई को हम गैस पे चढ़ा देंगे। ये हम बेसन अच्छे से भून लेंगे, इसको हम भूनने के लिए रख देंगे गैस पे। और अब जो हमारा ये एक कटोरी बेसन है तो इसको हम अच्छे से घोल लेंगे। हम इसमें नमक मिलाएंगे और थोड़ी सी मिर्ची डालेंगे। तो नमक मिर्ची मिलाकर हम इसको पानी डाल के अच्छे से फेंट लेंगे। ऐसा फेंटना है हमें, ना तो ज़्यादा गाढ़ा करना है और ना ही तो हमको इसको बहुत ज़्यादा पतला करना है फ्रेंड्स। तो हम इसको बिल्कुल मीडियम तरह से अच्छे से बना लेंगे, जैसे कि हम पकौड़ी बनाते हैं, जो बेसन हम लेते हैं उसी तरह का हम बेसन फेंट लेंगे अच्छे से, ताकि हमारी पकौड़ी बनाते बन जाए अच्छे से। तो आप देखिए कि हम कैस, किस तरह का बेसन ले रहे हैं, आप देखते जाइए हमारे साथ। जैसे आप पकौड़ी बनाते हैं और बेसन अपना फेंटते हैं, हम उसी तरह से बेसन फेंट लेंगे और फेंटने के बाद हम उधर अपना बेसन भी चलाते रहेंगे, जो हमने भूनने के लिए बेसन ले लिया था। अब इस बेसन को हमने अच्छे से, जब तक इसमें खुशबू नहीं आ जाएगी तब तक हम इसको भूनते रहेंगे और इसको अच्छे से इधर इस मिक्सचर को भी हम अच्छे से फेंटते रहेंगे ताकि हमारी पकौड़ी खूब अच्छे से फूले। हम इसमें एक से दो चुटकी हींग भी डाल देंगे, जिससे कि हमारी पकौड़ी का स्वाद अच्छा लगे। तो हम एक से दो चुटकी हींग भी डाल रहे हैं। तो ये हींग हमने डाल दी है और हम इसको अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। तो ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स होने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे रख देंगे ताकि हमारा ये बेसन अच्छे से फूल जाए। जब अच्छे से बेसन हमारा फूलेगा तभी हमारी अच्छी पकौड़ियाँ भी बनेंगी, मुलायम मुलायम पकौड़ियाँ हमारी रहेंगी। अब हम अपना बेसन चेक कर रहे हैं, जो बेसन हमने भूनने के लिए रखा था तो वो बेसन भी हमारा पकने वाला हो गया है। तो हम उसको अभी अच्छे से चला देंगे और थोड़ा सा ब्राउन होने तक हम अपने इस बेसन को भूनते जाएंगे। जब बेसन को हम अच्छे से भूनते हैं तो हमारी कढ़ी का स्वाद बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स। तो हमने बेसन को अच्छे से भून लिया है और वो पकौड़ी का बेसन हमने अच्छे से फेंट लिया है। अब हम दूसरी कढ़ाई लेंगे और उसमें हम तेल डालेंगे। ये हम सरसों का तेल ले रहे हैं फ्रेंड्स। ये मैंने लोहे की कढ़ाई ली है। तो आप देखिए लोहे की कढ़ाई में हम कढ़ी बनाने जा रहे हैं। तो ये तेल हम हमने रख दिया है। जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा, अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें बेसन डाल देंगे। बेसन की हम पकौड़ियाँ बनाएंगे। तो हम ये तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम बेसन की पकौड़ी बना लेंगे। एक एक करके हम संभाल संभाल के इसमें डाल देंगे और अच्छे से इनको पका लेंगे।
तो फ्रेंड्स, ये हमने सभी पकौड़ियाँ डाल दी हैं और डाल के हम अच्छे से जो हमारा बेसन भुना था हम उसको अच्छे से पानी में गीला कर लेंगे। बिल्कुल पतला पतला हम उसको पानी में मिक्स कर देंगे। बिल्कुल बिल्कुल ही पतला पेस्ट बनाएंगे। बिल्कुल अभी हम आपको पेस्ट दिखाएंगे कि कितना पतला पेस्ट हमें बनाना है, कैसा घोल हमें तैयार करना है। तो ये सारी पकौड़ी हमने बना लिए हैं और इनको हम निकाल लेंगे फ्रेंड्स। तो हमने सारी पकौड़ी बना ली है और अच्छे से थाली में निकाल लिए हैं। तो तेल हमारी कढ़ाई में अभी फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा है, तो इतनी, इतने तेल में हम कढ़ी नहीं बनाएंगे, तो हम तेल कटोरी में अलग निकाल देते हैं। गैस का फ्लेम हम बिल्कुल स्लो कर देंगे और तेल हम कम कर देंगे। कम करने के बाद इसी कढ़ाई में हम कढ़ी लगाएंगे, कढ़ी छौंकेंगे। तो आप देखिए ये हमने इतना तेल ले लिया है। ये कम से कम दो बड़े चम्मच तेल है। तो इसमें हम लेंगे आधा चम्मच छोटी राई, जिसको राई कहते हैं, तो आधे चम्मच हम राई लेंगे। दस से बारह दाने हम मेथी के लेंगे। और फ्रेंड्स हम इसमें दो चुटकी हींग डालेंगे। हींग डालने के बाद हम इसमें दस बारह करी पत्तियां डालेंगे और थोड़ी सी सूखी धनिया डालेंगे। तो आप देखिए हम सब कुछ इसमें डाल रहे हैं और आपको बताते जा रहे हैं। हमने थोड़ी सी खड़ी धनिया ली है, इसको हाथ से हम अच्छे से घिस देंगे तो हमारी वो जो धनिया रहेगी खड़ी धनिया वो बीच से फट जाएगी, टूट जाएगी, दो भाग में हो जाएगी। तो हम दोनों हाथों के बीच में रख के अच्छे से खड़ी धनिया को रगड़ देंगे, लाल मिर्ची डाल देंगे। ये हमने खड़ा लाल मिर्च डाल दिया है, इसमें हम ज़्यादा मिर्ची नहीं डाल रहे हैं। ये देखिए हम धनिया हाथ से कैसे रगड़ रहे हैं, इसी तरह आपको भी हाथ से रगड़ना है, अच्छे से साफ कर लेना है और रगड़ के तेल में पका लेना है। तो ये हम अच्छे से हमने सारा मटेरियल डाल दिया है। हमने दो चुटकी हींग भी डाली है। तो आप देखिए ये हमारा जितना भी मसाला था, जितने हमने खड़े मसाले यूज़ किए हैं, जब ये मसाले हमारे अच्छे से पक जाएंगे तब हम इसमें पानी डालेंगे।
आप चाहें तो हल्दी घोल के पानी डाल दीजिए। अगर आप हल्दी घोल के पानी नहीं डालना चाहते तो आप ऐसे ही पानी डाल दीजिए। तो ये मैंने ऐसे ही पानी डाल दिया है। अब इसी पानी में हम हल्दी डाल देंगे। तो हल्दी हम एक छोटा चम्मच डाल देंगे। तो ये हमने एक छोटा चम्मच हल्दी डाल दिया है और हल्दी डालने के बाद हम चलाएँगे। इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे फ्रेंड्स। अगर हल्दी हमारी कम लगेगी तो हमारी कढ़ी देखने में अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए हम हल्दी अपने हिसाब से डाल लेंगे कि जिससे कि हमारा हल, कढ़ी का कलर बहुत अच्छा आए। तो ये हमने पानी डाल दिया है और अब हमारा जब पानी, हल्दी, अभी हम इसमें लाल मिर्च डाल देंगे, थोड़ी सी लाल मिर्ची डालेंगे, वही आधा चम्मच, आधा छोटा चम्मच हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे। इसमें हम ज़्यादा मिर्च ना डालेंगे, ना तो हम इसमें कोई मसाला डालेंगे, हम सिर्फ हल्दी और लाल मिर्च से ही कढ़ी बनाएँगे। ये सारे हमने जो मसाले तड़के के लिए लिए हैं, बस हम यही लेंगे और कुछ नहीं लेंगे। इसमें नमक डालेंगे। फ्रेंड्स, बिल्कुल सादी, बिल्कुल सिंपल तरीके से हम कढ़ी बनाएँगे और इस तरह कढ़ी आप जब बनाएँगी तो आपको बहुत ही ज़्यादा कढ़ी स्वादिष्ट लगेगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी फ्रेंड्स। तो आप देखिए, ये मैंने पतला पतला सा घोल बना लिया है। वही अपने भुने हुए बेसन का, जो मैंने बेसन को भून लिया था, वही बेसन मैंने पानी में घोल दिया है। अब यही हम कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छे से पकाएँगे इसको। इसमें अभी पानी कम है तो अभी पानी हम इसमें और ऐड करेंगे, क्योंकि अगर हम इसमें पानी नहीं ऐड करेंगे तो ये बेसन है, जब पकेगा तो बहुत गाढ़ा हो जाएगा और गाढ़ी गाढ़ी कढ़ी अच्छी नहीं लगेगी और इसमें पकौड़ियाँ भी डालनी रहेंगी तो ये सब पानी जितना भी रहेगा सूख जाएँगी पकौड़ी, तो हमारी कढ़ी जो है वो बहुत ज़्यादा कट्ठी कट्ठी सी हो जाएगी तो नहीं अच्छी लगेगी। तो इसलिए हमें पानी अच्छे से डालना है ताकि हमारी पकौड़ी भी अच्छे से फूल सकें और हमारी कढ़ी भी अच्छे से पक सके। अगर हमारे, हमारी कढ़ी में पानी कम रहेगा तो हमारी कढ़ी अच्छे से पकेगी भी नहीं। तो फ्रेंड्स, आप अच्छे से पानी डाल दीजिए, इसको बिल्कुल पतला बना दीजिए। पतला बनाने के बाद आप इसमें स्वादानुसार नमक डाल दीजिए। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। आप अगर कम खाते हैं तो कम, ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा, जिस तरह से आप खाते हैं उसी तरह से आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल लीजिए। नमक डालने के बाद आप इस कढ़ी पर कोई ढक्कन ढक दीजिए, कढ़ाई के ऊपर कोई ढक्कन लगा दीजिए और ढक्कन लगाने के बाद पाँच मिनट तक ऐसे ही तेज़ आंच पे पकने दीजिए फ्रेंड्स। तो ये हम नमक डाल रहे हैं। नमक डाल के हम इसको अच्छे से चला देंगे और चलाने के बाद हम इस पे एक थाली या प्लेट कुछ ढक देंगे और पाँच मिनट हम इसको यूँ ही पकने देंगे।
पाँच मिनट के बाद फ्रेंड्स हम फिर से ढक्कन उठाकर देखेंगे तो हमारी कढ़ी अच्छे से फदकने लगेगी। ये देखिए हमारी कढ़ी बहुत अच्छे से पक रही है। तो जब ये पकने लगेगी, अच्छे से फदक जाएगी, तब हम इसमें दही डालेंगे फ्रेंड्स। ये मैंने एक कटोरी दही डाला है इसमें, मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया था। ये खट्टा दही है, तो दही आप वही डालिए जो थोड़ा सा खट्टा हो, तभी आपकी कढ़ी में टेस्ट आएगा, स्वाद आएगा। तो ये मैंने एक कटोरी खट्टा दही डाल दिया है और हमारी जो पकौड़ियाँ थी हम एक एक करके सारी पकौड़ी इसी तरह कढ़ा कढ़ाई में डाल देंगे, कढ़ी के अंदर डाल देंगे। और डालने के बाद हम अच्छे से इसको चला देंगे। चलाने के बाद हम फिर से ढक्कन लगा देंगे और पाँच मिनट हम मीडियम फ्लेम पर इन पकौड़ियों को पकाएंगे, अच्छे से चला देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम पाँच मिनट और इस अपनी कढ़ी को पकाएंगे ताकि हमारी कढ़ी खूब अच्छे से पक सके और इसमें बहुत अच्छा सा स्वाद आ सके। तो फ्रेंड्स आज मैंने बहुत दिनों के बाद कढ़ी बनाई है, लगभग एक महीना हो गया होगा मैंने कढ़ी काफ़ी दिनों से नहीं बनाई थी, तो आज हमने बना ली है। और हमारा पत्थर भी गंदा हो गया, हमारी किचन में गंदगी हो गई है क्योंकि कढ़ी या करेल बनाने बनाते हैं हम तो हमारी किचन में काफ़ी गंदगी हो जाती है, तो इसलिए हमने अपना पत्थर भी साफ़ कर लिया है। और देखिए हमारी कढ़ी भी बनकर रेडी है फ्रेंड। तो आपको हमारी कढ़ी कैसी लगी, हमारी रेसिपी कैसी लगी, हमारा ब्लॉग कैसा लगा, हमारी वीडियो कैसी लगी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलती रहे और आप सभी लोग हमारे साथ यूं ही बने रहें ताकि आप लोगों का प्यार, आप लोगों का सहयोग मुझे यूं ही मिलता रहे फ्रेंड्स। आप सभी लोगों ने मेरी वीडियो को पूरा वॉच किया, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ।